Hello guys, welcome to my channel, तो guys, यहाँ पर finally Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro के लिए Mi Whitewell का Update रोल आट होना स्टार्ट हो गया है guys यहाँ पर अचानक से किसी ने उमीद भी नहीं की थी के Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro के लिए Mi Whitewell का Update मिलना स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर फड़ा फट से इस update के बारे में बता देता हूँ तो आप लोग कैसे इसको update कर सकते हैं वो भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ तो guys यहाँ पर सबसे पहले आप लोग बता दू नीचे जो लाल बटन जिस पर लिखा है subscribe पहले यार उसको press करके रख लेना ताकि ऐसी कोई भी update आती है तो मैं हमेशे आपको समय पर बताते रहूँगा अब यहाँ पर इस update के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं तो यहाँ पर इसका जो build number देखने के लिए मिलेगा MIY12.0.2.0 का latest build number है guys यहाँ पर MIY12.0 का update है MIY12.0 के जितने भी features है system, animation, control center, dark mode, guys यहाँ पर full screen mode सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर इस update में देखने के लिए मिलने वाला है यहाँ पर यह update guys अब भी थोड़ी देर पहले release होना start हुआ है 10 मिनिट हुए इस update को आकर और यहाँ पर इंडिया में भी सभी के पास यही वेरेंट देखने के लिए मिल सकता है तो जितने भी user Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro के यहाँ पर जाओ फड़ा फरसे जाकर check करो software update पर अगर update आया तो यार उसको वेस्ट मत करना फड़ा फड़ापर से डाउनलोड करके उसको अपड़ेट जरूर करके रख लेना वरना यह update रोल बैक हो जाएगा फिर से आपको 5-6-6 दिन तक वेट करना पढ़ सकता है इसलिए फड़ा फड़ापर से जाओ डाउनलोड करो update करो और भाइल यहाँ पर अगर अगर अटट नहीं भी मिल पाता है तो इसकी ईसकी लिंक्वर्धा आपने अपने ठीजिजा मैं आपने ना पर लोग देहेंगाइड यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे थ हूं? तो finally good news है guys, यहाँ पर Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro के लिए फटाफट से जाओ, अपडेट कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगे तो उसको like भी जरूर कर ले, आभी के लिए इतना ही मिलते है के लिए वीडियो में, बाई